हेलो फ्रेंड्स, कैसे हाल हैं आप सभी के? आई होप सब अच्छे होंगे। चलिए फ्रेंड्स, मैं लेकर आ चुका हूँ नई तरीके से एक सूट की कटिंग। चलिए हमारा नीचे का निशान लग चुका है और जो हमारी लंबाई तैयार आएगी ये आएगी साढ़े उनतालीस, यानी कि उनतालीस से आधा इंच एक्स्ट्रा रखेंगे हम। इधर भी निशान लगाएंगे अंदाजे के लिए। ये साढ़े उनतालीस हो चुका है। चलिए फिटे से निशान लगा लेंगे हम अच्छी तरीके से, जो हमारे समझ में आ जाए। साढ़े छः इंची का चेस्ट का हो चुका है, चौदह इंच हमारी कमर हो चुकी है, इक्कीस इंच पर हमारा हिप का निशान हो जाएगा। और निशान लगा लेते पहले हम, और जो निशान लगाएंगे हम चेस्ट का, यहाँ पर तीन इंच का लूज देंगे, कमर पर दो इंच का लूज देंगे और हिप पर भी हम दो इंच का लूज देंगे। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ नाप कर, तैयार नाप आपको लिख कर दिखाएंगे किस तरीके से आएगा। हमारा जो आया पौने अट्ठारह इंच नाप तैयार आ चुका है। इस तरीके से हमारा पौने अट्ठारह इंच का निशान तैयार लगा लेना है। और जो कमर पर आएगा दो इंच का लूज देकर इसमें हम मार्जिन जोड़कर दिखाएंगे कितना तैयार आएगा। चलिए हम आपको लिख कर दिखा देते हैं, यानी कि पौने सोलह इंच तैयार आ चुका है। और हिप पर हमारा जो आएगा, हिप पर हम आपको लिख कर दिखाएंगे तैयार नाप। यहाँ पर देंगे दो इंच का लूज़, दो इंच का लूज़ देकर हम तैयार नाप आपको लिख कर दिखा देते हैं। यहाँ पर जो हमारा तैयार नाप आ रहा है पौने बीस इंच का तैयार नाप आ रहा है। और हम यहाँ पर जो रखेंगे साढ़े बीस रखेंगे। यह हमारा साढ़े बीस इंच का तैयार दामन आ चुका है। और फिटे से हम सीधे निशान लगाएंगे अच्छी तरीके से, जो हमारे समझ में आ जाए। चलिए हमारे निशान लगा लेंगे इस तरीके से। कमर पर निशान लगाएंगे हम बिल्कुल इस तरीके से, जो फिटे से दोनों साइड को इस तरीके से हमें निशान लगा लेने हैं। एक्स्ट्रा कपड़े के भी हमें निशान लगा लेने हैं। पौने तीन इंच का हमारा गला हो चुका है, ब्रोडिंग हो चुकी है, साढ़े तीन इंच की इसकी कंधी हो चुकी है, सवा छः इंच का हमारा तीरा हो चुका है, पौने इंच हमने पीछे को लिया है। इस तरीके से हमें निशान लगा लेना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से हमें निशान लगाए हैं और इसकी अच्छी तरीके से हम गोलाई कर लेंगे। इस तरीके से हमें गोलाई कर लेनी है। चलिए हमारी गोलाई सूट की हो चुकी है। मैं आपको पूरी तरीके से दिखाऊंगा। ये हमारा दो सूत हमने इसकी कंधी गिरा दी है, बल्कि आधा इंच हमारी कंधी हो चुकी है, सात इंच गला हमारा हो चुका आगे का और छः इंच होगा पीछे का। इस तरीके से हमें गले तैयार हो जाएंगे। साढ़े आठ इंची का हमारा मुड्डा आ रहा है। पहले हम सामने की कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमें कटिंग कर लेनी है और एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ में भी हम कपड़े की कटिंग करेंगे। कोई भी दिक्कत हो हमारे सूट में वो हमें कमेंट में ज़रूर बताना। जो भी आपको पूछना है हम विस्तार से आपको बता देंगे। चलिए हमारे सामने की कटिंग हो चुकी है, हमने ये निशान लगा लिए इसके, इस तरीके से सामने कटिंग हो चुकी है। चलिए अब आपको आती है बैक की। बैक की किस तरीके से हमें कटिंग कर लेनी है। ये हमारी बैग हो चुकी है, इस पर हम हल्की सी प्रेस लगाकर बिल्कुल फ्रेश कर लेंगे और हमारी बैग इस तरीके से कट कर तैयार हो जाएगी। हमें दो सूत इसकी ऊपर को कंधी काटी है और इस तरीके से हमें एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ में कटिंग कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बैग इस तरीके से कटिंग हो रही है और ये हमारी बैग कटिंग होकर तैयार हो चुकी है। चलिए हम आपको दिखाते हैं बाजू किस तरीके से कटिंग कर लेनी है।
इस तरीके से हमें बाजू कटिंग कर लेनी है। हमें इसके जो कपड़ा है पहले इसकी कटिंग कर लेनी है, जो हमारी बाजू आएंगी उसी आधार पर हमें बाजू की कटिंग कर लेनी है। हमने कपड़ा उतना ही लिया जितनी हमारी बाजू है। चलिए हम आपको दिखाएंगे निशान लगाकर किस तरीके से निशान लगाते हैं और किस तरीके से हमें मुड्ढा गिराना है। चलिए ये हमारा निशान हो चुका है, साढ़े सोलह इंच की बाजू हो चुकी है। हमने इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा भी रखना है, इसमें बॉर्डर लगेगा, यानी कि जो हमने आपको दिखाया था वो बॉर्डर लगेगा। इस तरीके से हमारी बाजू तैयार हो जाएंगी। और हमने जो इसकी कंधे गिराई है बाजू की तीन इंच गिराई है गोलाई के लिए, इस तरीके से हमें गोलाई कर लेनी है। साढ़े यानी कि सात इंच की हमारी बाजू तैयार आ रही है। और इस तरीके से सेक पट्टी हमें निशान लगा लेने हैं, इसमें जोड़ लगकर तैयार हो जाएगा। इस तरीके से हमारी बाजू की गोलाई तैयार हो जाएगी। हमें अच्छी तरीके से बाजू की गोलाई कर लेनी है और इसमें गहराई किस तरीके से देनी है मैं आपको दिखाऊंगा। ये निशान लग चुका है हमारा। इस तरीके से हमारी बाजू कटिंग कर लेनी है। और इसकी आती है अब गोलाई के बाद गोलाई किस तरीके से करनी है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। कम से कम आधा इंच की हमें गोलाई कर लेनी है अच्छी तरीके से। फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताना।